पालक को देखते ही सबसे पहले उसकी रेसिपी याद आती है पालक के पकौड़े। अगर आप पालक को पालक के पकौड़े के रूप में खा रहे हैं तो फिर आपने भूल जाना है कि हमें उसका हमें उसका कोई फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि पालक के पकौड़े खाने से पालक के गुण तो सारे तेल में पूरे जल जाते हैं, मतलब तला जाते हैं। तो अगर आपको पालक के पालक का गुण चाहिए तो पालक को आप जूस की तरह, जूस से, जूस का रूप में लीजिए, या फिर पालक की सब्ज़ी खाइए, या फिर कच्चा पालक। अब कच्चा पालक तो पसंद आएगा नहीं, मैं भी कच्चा पालक नहीं खाती हूँ। तो मेरे पास क्या तरीका होता है मैं आपको बताऊँगी इस वीडियो में। तो पालक को अगर हम सही तरीके से खाते हैं ना, सही क्वांटिटी में, पालक के पकौड़े नहीं, पालक के पकौड़े तो सिर्फ एक नाम है, एक स्नैक है, और हाँ, और सारे स्नैक्स हेल्दी नहीं होते हैं, वो हमेशा अपने स्वास्थ्य को नुकसान ही पहुंचाते हैं। तो पालक को पकौड़े के रूप में नहीं, पालक को कुछ इस तरीके से खाइए कि उसका हमें बेनिफिट भी मिलना चाहिए। नहीं तो हम कहते रह जाएंगे कि हम तो पालक का इतनी सारी चीज़ें खाते हैं पर हमें कभी भी आयरन नहीं मिलता है, क्योंकि पालक में होता है बहुत सारा आयरन और हीमोग्लोबिन की कमी होती है, जिन्हें खून की कमी होती है तो उन्हें पालक कहते हैं, सजेस्ट करते हैं कि पालक खाना चाहिए, तो वो लोग खाते भी हैं, पर फिर भी वो वो लोग कहते रहते हैं कि पालक इतना खाते हैं हम तो भी हमें उसके गुण नहीं मिल रहे हैं। तो उसका तो इसीलिए नहीं मिलता है क्योंकि हम उसे सही तरीके से नहीं खाते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ मैं अपना तरीका कि मैं पालक को किस तरीके से कंज्यूम करती हूँ। तो मैं हमेशा पालक अपने घर पे लगाती हूँ। घर पे लगाने के लिए इस क्या करना होगा कि बाज़ार से आपको बीज लेकर आना होगा। पालक के बीज आते हैं, आप ऑनलाइन भी ख़रीद सकते हैं, जो भी आपको सही लगे। काफ़ी लोग मुझे कहते हैं कि मैं हमेशा हर प्रोडक्ट की ऑनलाइन परचेस लिंक प्रोवाइड करती हूँ, तो क्या हर चीज़ ऑनलाइन ख़रीदी जाए? देखो, पर ऑनलाइन ख़रीदना उनके लिए सही है जिनके पास टाइम नहीं है मार्केट जाने का या फिर कुछ भी ख़रीदने का, बिल्कुल भी टाइम नहीं होता है। जिनकी नाइन टू फाइव जॉब होती है तो उनके पास टाइम नहीं होता, तो उनके लिए ऑनलाइन ख़रीदना काफ़ी बेस्ट ऑप्शन होता है क्योंकि घर बैठे मिल जाता है, बस एक क्लिक करना रहता है। तो उनके लिए मैं उस प्रोडक्ट की लिंक प्रोवाइड करती हूँ ताकि उन्हें ऑनलाइन मार्केट में भी ढूंढना ना पड़े, सीधे लिंक को क्लिक करेंगे और वहाँ पे जाके पहुँच जाएंगे। और मैं वो मैं वही वाली लिंक प्रोवाइड करती हूँ जहाँ काफ़ी अच्छी रेटिंग होती है। तो anyway come to the point. तो पालक को क्या करना होगा, आप पालक का जूस पीजिए। और पालक का जूस क्या होता है, उसमें एकदम ज़्यादा अमाउंट में रहता है तो वो हर किसी वो सूट नहीं होता है, क्योंकि बहुत ठंडी तासीर का होता है पालक। मैं भी लेती हूँ तो मुझे सूट नहीं होता है, तो मैं पालक का जूस कभी कंज्यूम नहीं करती। अगर आपको सूट होता है तो आप ज़रूर उसे कंज्यूम कीजिए, क्योंकि जूस ज़्यादा अच्छा बेनिफिट देता है। बस ये है कि वो हमारी तासीर को नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए क्योंकि वो ठंडी तासीर का होता है। तो मैं क्या करती हूँ, या तो मैं आलू की सब्ज़ी के ऊपर एकदम हरा धनिया की तरह स्प्रिंकल करके डाल के खा लेती हूँ, या फिर दाल के ऊपर हरा धनिया के तौर पे खा लेती हूँ। तो इस तरीके से पालक हम उसे खा लेते हैं बिना कोई ज़्यादा पकाए हुए। और अगर आप पालक की सब्ज़ी बनाते हैं तो ये बात ध्यान रखिए कि उसे आप लोहे की कढ़ाई में बनाइए। जो लोहे की कढ़ाई आती है, मैं आपको आपको अगर देखना है तो मैं उसका परचेस लिंक प्रोवाइड कर दूँगी डिस्क्रिप्शन में, तो आप देख भी सकते हैं, प्राइस भी देख सकते हैं अगर आपके पास ना हो, क्योंकि आजकल के समय में नाइन्टी परसेंट लोग नॉन स्टिक का यूज़ कर रहे हैं। नॉन स्टिक के यूटेंसिल्स मतलब बर्तन काफ़ी हानिकारक होते हैं सेहत के लिए। कभी भी हमें नॉन स्टिक के बर्तन यूज़ नहीं करना चाहिए, कभी भी नहीं। ज़्यादा से ज़्यादा लोहे की कढ़ाई पीतल की कढ़ाई, इस तरीके के बर्तन यूज़ करना चाहिए। और लास्ट में आपको कहूँगी एल्यूमिनियम की कढ़ाई, वैसे वो ज़्यादा अच्छी नहीं होती, हमेशा लोहे का और पीतल का यूज़ करना चाहिए, वो ज़्यादा अच्छा होता है सेहत के लिए। तो पालक की सब्ज़ी जब भी बनाना हो तो लोहे की कढ़ाई में बनाना चाहिए, तो उसका हमें बहुत अच्छा बेनिफिट मिलता है, क्योंकि लोहे के भी हमें गुण मिलना चाहिए। तो अगर हम इस तरीके से हम चीज़ों को खाएंगे ना तो उसका हमें अच्छा बेनिफिट मिलता है। और पालक में होता है बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट होता है, एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती है, तो इससे हमारी स्किन भी नरिश होती है और इस चमक आती है। और कई लोग सोचते हैं कि अगर हम पालक ज़्यादा खा लेंगे तो इसका हमें कोई नुकसान तो नहीं होगा। पहली चीज़ तो ये है कि अगर आप जितना भी पालक खा रहे हैं तो उसकी क्वांटिटी फ़िक्स कीजिए। अगर आप पाँच पत्ते रेगुलर खाते हैं तो आप उसे पाँच फिक्स कीजिए, कंटिन्यू रखिए, कम ज़्यादा नहीं करना है। ज़्यादा अगर आप क्वांटिटी बढ़ा लेंगे तो वो नुकसान ही पहुंचाएगा, और अगर आप कम करेंगे क्वांटिटी तो उसका बेनिफिट ही नहीं मिलेगा, क्योंकि इतनी कम क्वांटिटी हमारे लिए क्या लगेगी। तो इसे एक फ़िक्स्ड क्वांटिटी में कंज्यूम करना चाहिए, मतलब पाँच पत्ते के आसपास। तो पालक के बीज कैसे लगाना चाहिए, देखिए मैंने क्या करा था, मेरे हाथ ये गलती हो गई थी, वो मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। पालक के बीज हमेशा दूर दूर पे लगाना चाहिए और एक एक दो दो तीन तीन लगाना चाहिए। मैंने यहाँ एक ही जगह ज़्यादा क्वांटिटी में डाल दी है, जिसकी वजह से प्रॉपर इन्हें फैलने की जगह नहीं मिल पा रही है, जिसकी वजह से इनका साइज़ छोटा रह गया है। अब मैंने एक जगह क्या किया है कि एक बीज डाला है एक गमले में, तो उसके पत्ते अपने हाथ के बराबर हो रहे, अपने पाम के बराबर पत्ते हो रहे, मतलब काफ़ी बड़े साइज़ के पत्ते बन पा रहे, क्योंकि उन्हें अच्छी जगह मिल पाई है ग्रो करने के लिए। तो इस वजह से हमें पालक के बीज दूर दूर लगाना चाहिए, गमले में ही लगाना चाहिए। और पालक का अगर आप जूस ले रहे हैं तो ये बात ध्यान रखिए कि वो घर के ही पालक पालक होना चाहिए, मार्केट का नहीं होना चाहिए, क्योंकि उसमें काफ़ी प्रकार के केमिकल का छिड़काव करते हैं ताकि उसमें कीड़े वगैरह या ना लगे या फिर कुछ ऐसी चीज़ें उन्हें डिस्ट्रॉय ना कर दें। तो इस वजह से काफ़ी केमिकल का छिड़काव होता है खेतों में। तो हमें पालक और हरा धनिया हमेशा घर पे गमलों में लगाना चाहिए, बहुत ईजिली लग जाता है और पालक तो सबसे जल्दी आसानी से लगता है। और इसमें इसके लिए आपको कोई भी ऐसी खास मिट्टी की ज़रूरत नहीं पड़ती, जो भी आपके घर में मिट्टी होती है वो आप ले लो और उसमें दूर दूर एकदम डिस्टेंस से बीज डाल देना है और आपको सिर्फ पानी देना रहता है रेगुलर, कोई खाद बीज की ज़रूरत नहीं पड़-, कोई खाद की ज़रूरत नहीं होती है इसमें पालक के लिए। तो आप इस तरीके से घर पे पालक लगा सकते हैं और ये लगभग एक हफ्ते के अंदर अच्छे से ग्रो हो जाएगा और पालक के पत्ते भी दिखने लग जाएंगे। अब आपको मैं इसके बेनिफिट्स बता देती हूँ। पालक को रेगुलर यूज़ कर, कंज्यूम करते हैं, खाते हैं तो आठ नौ बेनिफिट्स होते हैं इसके, तो मैं आपको कुछ सिलेक्टेड बेनिफिट्स बता देती हूँ। तो फर्स्ट बेनिफिट ये होता है कि अगर आप अपना वज़न कम करना चाह रहे हैं तो आप पालक का ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूम कीजिए, इससे आपका वेट लॉस होगा। कॉन्स्टिपेशन के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है और स्किन को भी हेल्दी बनाता है। और सबसे बड़ी बड़ा बेनिफिट ये है कि आंखों की रोशनी अच्छी करता है। मतलब जिनको चश्मा लगा हुआ है ना, तो उन्हें पालक तो ज़रूर कंज्यूम करना चाहिए, किसी भी तरीके से खाना चाहिए, या सब्जी बना के या फिर ऊपर सब्जी में डाल के खाना चाहिए, जिसे हरा धनिया डालते हैं, इस तरीके से खाना चाहिए। तो किसी भी तरीके से ज़रूर कंज्यूम करना चाहिए। तो मैंने तो अपने घर में लगा लिया है पालक और मैं इसे रेगुलर कंज्यूम करती हूँ। अब अगला बेनिफिट ये होता है कि इससे हमारे जो दांत होते हैं उसमें भी चमक आने लग जाती है। अगर आप पालक के पत्ते चबाते हैं तो उससे दांतों में चमक आ जाती है। काफ़ी लोग ये कहते हैं कि क्या ये घास फूस खाना, क्योंकि इस, इस प्रकार की जो सब्जियां रहती लोग उसे घास फूस के तौर पे मान देखते हैं, नज़रिए से देखते हैं। पर यही घास फूस ऐसी चीज़ होती है जो हमारी हेल्थ को काफ़ी ज़्यादा बूस्ट करती है, हेल्प करती है हमें स्वस्थ और हेल्दी बनाए रखने में। बाकी जो ऐसी चीज़ें रहती है जो बाहर की, जो विदेशों से आई हुई रहती है ना घास फूस, वो कोई काम की नहीं रहती, उसमें कोई गुण नहीं होते हैं। मैं आपको उनका नाम नहीं बताऊंगी क्योंकि आप सब लोग जानते हैं और आप यूट्यूब पे आप सर्च भी कर सकते हैं गूगल पे, जो जितने भी फॉरेन से आई हुई हरी हरी जो घास जो चीज़ें हैं उसका कोई बेनिफिट नहीं है। जो अपने भारत की है, अपने इंडिया की जो अपने अपने भारत की जो चीज़ें होती जैसे हरा धनिया, पालक है, मेथी है, इन सभी में एकदम इतने सारे भर भर के गुण होते हैं। पर लोग अपने इंडिया के ऐसे हो चुके हैं वो इन सभी को घास फूस मान के छोड़ देते हैं और बाहर की चीज़ों में अट्रैक्ट होते जाते हैं कि ये खाएं वो खाएं, हमारे उसमें सैंडविच में इसमें एड करके और बताते हैं कि देखो हम कितनी अच्छी चीज़ खा रहे हैं। पर वो असली सोने को तो वो इग्नोर कर रहे हैं, असली जो फ़ायदेमंद चीज़ें उन्हें तो वो घास फूस समझ के वो फेंक रहे हैं। तो आपको ये जो पालक, मेथी इस प्रकार की चीज़ें ज़रूर अपनी डाइट में कंज्यूम करना चाहिए और पालक को डेफिनेटली करना चाहिए और घर पे लगाना चाहिए। तो ये वीडियो में आपको जो कुछ इन्फॉर्मेशन मिली है तो वो उसके लिए इन्फॉर्मेशन मिली है तो इस वीडियो को कीजिए लाइक और कॉमेंट्स में भी बताइए कि आपको इसमें क्या क्या नया कुछ जानने के लिए मिला है। आपके मन में कोई सवाल है तो आप कॉमेंट्स में ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लास्ट तक देखने सुनने के लिए आप सभी व्यूअर्स का बहुत बहुत धन्यवाद।